नमस्कार किसान भाइयों, कृषि दर्शन में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, खरीफ के सीजन में धान की बड़े पैमाने पर खेती आप लोग करते हैं, परंपरागत तरीके से भी और कुछ उन्नत तकनीक भी अपना रहे हैं। सवाल ये उठता है कि हम dhan ki kheti के दौरान या dhan ki kheti से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादकता कैसे प्राप्त करें। जाहिर सी बात है, उन्नत बीजों का चयन, संतुलित उर्वरकों का प्रयोग, खरपतवार रोग और कीड़ों से फसल की रक्षा के माध्यम से ही धान की उत्पादकता को बढ़ाया जा सकता है। और इस उत्पादकता को प्राप्त करने के लिए ज़रूरी है कि हम सस्य क्रियाओं पर भी विशेष ध्यान दें। तो dhan ki kheti में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादकता कैसे प्राप्त की जा सकती है, इस बारे में आपको और भी जानकारी दे रहा है हमारा ये वृत्त चित्र।
हमारे देश में मानसून के दस्तक देते ही किसानों के चेहरे पर रौनक आ जाती है। इसका कारण यहाँ खेती का मानसून पर निर्भर होना है। यहाँ घर घर में ये बात प्रचलित है कि मानसून मानसून बिन तेरे सब सून। मानसून की आहट पाते ही हमारे देश के किसान कृषि कार्यों में लग जाते हैं। प्रख्यात कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने कहा था, हिंदुस्तान का भविष्य गन नहीं ग्रेन है। ग्रेन यानी अनाज। दुनिया में मक्का के बाद धान का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। संसार की लगभग दो तिहाई जनसंख्या अपना पेट भरने के लिए चावल पर निर्भर है। धान की फसल समुद्र तल के नीचे से लेकर पहाड़ की चोटी तक लगाई जाती है। अंटार्कटिका को छोड़कर दुनिया के सभी महाद्वीपों में इसकी खेती की जाती है। अम्लीय एवं क्षारीय दोनों तरह की मिट्टी पर धान पैदा किया जाता है।
ये अधिक जल उपलब्धता वाले क्षेत्रों से लेकर वर्षा आधारित क्षेत्रों में लगाया जाता है। परंतु जहाँ वर्षा ज़्यादा होती है, साधारणतया वहाँ धान भी ज़्यादा होता है। दुनिया का लगभग 80 प्रतिशत चावल गरीब लघु किसानों द्वारा पैदा किया जाता है। इसी से वे अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। एशिया के अनेक देशों में तो भोजन का मतलब ही चावल है। शोध के परिणामों से पता चला है कि धान के पौधे का अस्तित्व ईसा पूर्व पाँच हजार वर्ष पहले से था। संभवतः इसकी खेती सर्वप्रथम चीन तथा पूर्वी एवं दक्षिणी एशिया से प्रारंभ की गई। कुछ विद्वानों का मानना है कि भारत में ईसा पूर्व तीन हजार वर्षों से dhan ki kheti की जा रही है। यजुर्वेद में धान के गुणों का उल्लेख मिलता है। भारतीय समाज में प्राचीन काल से ही चावल को पूजन सामग्री में अभिन्न अंग के रूप में स्वीकार किया गया है। यहाँ विभिन्न त्योहारों में भगवान की पूजा चंदन, रोली एवं चावल से करने की परंपरा है। भारतीय समाज में प्राचीन काल से ही चावल समृद्धि एवं उर्वरता का प्रतीक रहा है। इसीलिए यहाँ नवविवाहित युगल पर अक्षत वर्षा यानी चावल डालना शुभ माना गया है। शिशुओं को माँ के दूध के बाद ठोस खाद्य पदार्थ देने का प्रारंभ चावल से बने पदार्थ खिलाकर किया जाता है। चावल कार्बोहाइड्रेट का बहुत बड़ा स्रोत है। मानव शरीर को मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट से ही ऊर्जा प्राप्त होती है। एक कटोरा चावल में लगभग 140 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 680 किलो कैलोरी, 2.50 ग्राम फैट यानी वसा, 2.8 ग्राम फाइबर यानी रेशा तथा 13 ग्राम प्रोटीन होती है। इसके अतिरिक्त चावल से विटामिन डी, आयरन यानी लौह, कैल्शियम तथा अनेक खनिज तत्व प्राप्त होते हैं।
विश्व के अनेक देशों में भोजन में चावल का प्रयोग किया जाता है, लेकिन हमारे भारतवर्ष में तो प्रत्येक जगह भोजन में चावल का प्रयोग होता है। सिर्फ चावल में ही नहीं, अपितु हर शुभ कार्य में भी चावल की उपस्थिति अनिवार्य है। हमारे भारतवर्ष में करीब करीब पचास हज़ार व्यंजन ऐसे हैं जो चावल के द्वारा बनाए जाते हैं। प्रत्येक राज्य की अपनी अपनी कुछ विशेष व्यंजन है जो कि उनके द्वारा तैयार, चावल के द्वारा तैयार किए जाते हैं। जहाँ तक चावल के पौष्टिक तत्वों का सवाल है, इसमें 78.8 परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है और 100 ग्राम चावल में 6.8 परसेंट प्रोटीन, 1.4 परसेंट वसा तथा पॉइंट वन परसेंट कैल्शियम और three point six milligram iron पाया जाता है। चावल की जो ऊपरी परत होती है उसमें विटामिन बी पाया जाता है, जो कि हमारी मांसपेशियों, पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र तथा हृदय के लिए उपयोगी है।
धान की उपज पर सबसे अधिक प्रभाव उन्नतशील प्रजातियों के चयन, खाद की उचित मात्रा, कीट एवं रोगों की रोकथाम तथा खरपतवारों के उचित प्रबंधन से पड़ता है। धान की फसल को सबसे ज़्यादा वर्षा प्रभावित करती है। इसको अन्य फसलों के मुकाबले अधिक पानी की आवश्यकता होती है। तापमान भी इसकी उपज को प्रभावित करने का प्रमुख कारक है। मोटे तौर पर दिन में लगभग 30 डिग्री एवं रात्रि में लगभग 20 डिग्री सेल्सियस तापमान धान के लिए उपयुक्त माना गया है।
हमारे देश में खरीफ की खेती मूलतः मानसून पर आधारित है और खरीफ की मुख्य फसल धान होने के कारण जो dhan ki kheti हमारे किसान करते हैं उन पर बड़ी जिम्मेदारी आ गई है। हम लोग ये देख रहे हैं कि मानसून की चाल ढाल थोड़ी बदल रही है, इससे किसानों को थोड़ी परेशानी हो रही है। एक तरफ तो पानी की कमी हो रही है और दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जा रही है। इन दोनों परिस्थितियों का असर हमारी धान की फसल पर पड़ रहा है। इसके बावजूद धान की औसत उत्पादन लगभग 20 क्विंटल पर हेक्टेयर है हमारे देश में, और इसलिए इसमें बढ़ोतरी की बहुत गुंजाइश है। उत्तर प्रदेश धान के उत्पादन में दूसरा नंबर पर आता है पश्चिम बंगाल के बाद, लेकिन दुर्भाग्य से इसकी औसत उत्पादकता 20 क्विंटल से कम है पर, पर, प्रति हेक्टेयर। उसका कारण यह है कि प्रदेश का लगभग 30% हिस्सा हर साल बाढ़ में डूब जाता है और लगभग इतने ही हिस्से में पानी की कमी महसूस होती है। तो हमारा प्रदेश कुछ ज़्यादा ही सेंसिटिव है, लेकिन इसके बावजूद पूर्वी उत्तर प्रदेश में चंदौली का इलाका धान का कटोरा है। इसका पूरा श्रेय हमारे किसानों को जाता है। इस बदलते हुए मौसम में उनको एक चीज़ करना होगा जो शायद किसान भाई नहीं करते, उनको त्वरित निर्णय लेना होगा। यानी वैज्ञानिकों को अब खुद ही नहीं पता है इस वक्त कि मौसम कौन से करवट बैठेगा। तो इस बदली हुई परिस्थिति में किसानों को तुरंत निर्णय लेना होगा कि वो धान को रोपाई करें या सीधे बुआई करें। और दूसरा निर्णय जो उनको लेना होगा, कौन सी प्रजाति का चयन करें।
और यह निर्णय वो अपने मन से शायद न ले पाएँ। इसके लिए उनको वैज्ञानिकों से लगातार संपर्क में रहना होगा, क्योंकि वैज्ञानिक आपको आधुनिक तकनीक सिखाता है और आपके पास अपनी सैकड़ों साल से संचित की हुई ज्ञान की एक संपदा है। तो आज ज़रूरत है कि अपनी इस संपदा को बचाए रखते हुए इसमें आधुनिक ज्ञान को जोड़ने की।
सूर्य के प्रकाश की उपलब्धता पौधों की वृद्धि एवं उनके स्वास्थ्य को अत्यंत प्रभावित करती है। मुख्य रूप से फसल के पकने के 35 से 45 दिन पहले का अनुकूल तापमान धान के दानों में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बढ़ाने, उनकी गुणवत्ता बढ़ाने एवं उनकी पैदावार बढ़ाने में अत्यंत उपयोगी होता है। भारत में 4000 से ज़्यादा धान की प्रजातियाँ प्रचलित हैं। विश्व में बासमती चावल के सबसे बड़े निर्यातक देश के रूप में हिंदुस्तान का डंका बजता है। देश का लगभग 50 प्रतिशत धान पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश एवं पंजाब में पैदा होता है। उत्तर प्रदेश में लगभग 6 मिलियन हेक्टेयर में dhan ki kheti होती है। यहाँ लगभग 13 मिलियन चावल का उत्पादन होता है। उत्पादकता कम होने के बावजूद धान उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश का पश्चिम बंगाल के बाद देश में दूसरा स्थान है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में तो खरीफ की मुख्य फसल धान है, क्योंकि यहाँ के अनेक स्थानों की मिट्टी में जल संचय क्षमता अधिक होने के साथ ही पर्याप्त मात्रा में जैविक पदार्थों की मौजूदगी के कारण धान की अच्छी फसल होती है। किसी भी फसल के लिए उन्नत बीज का प्रयोग उत्तम खेती की नींव होता है। धान के बीज का बाजार मुख्यतः हाइब्रिड अर्थात संकर बीज पर आधारित है। संकर बीज को दोबारा बीज के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता, अतः किसानों को हर बार नया बीज खरीदने की मजबूरी हो जाती है। चूँकि धान का पौधा स्वपरागण करने वाला पौधा है, अतः इसके हाइब्रिड बीज का उत्पादन महँगा पड़ता है। यही कारण है कि अविकसित एवं विकासशील देशों के किसान अपने खेत में पैदा हुए धान के बीजों का प्रयोग करते हैं।
हम लोग यहाँ पे जो है बासमती प्रजातियों पर काम कर रहे हैं तथा जो है मीडियम मैच्योरिंग राइस वैरायटीज पे काम कर रहे हैं। हमारी बासमती की एक प्रजाति भारत सरकार से अनुमोदन के लिए जो है दिल्ली में पड़ी हुई है और पीछे मीटिंग हुई है, उसमें हमको उम्मीद है कि वो अनुमोदित हो जाएगी। और वो प्रजाति अब तक जितनी प्रजातियाँ बासमती की हैं, सबसे अधिक उपज देने वाली प्रजाति है, वो करीब साठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर बासमती की प्रजाति उपज देगी। और ये हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए रिकमेंडेड है, क्योंकि वही जियोग्राफिकल इंडिकेशन है बासमती ग्रोइंग एरियाज़ के लिए। लेकिन वो प्रजाति यहाँ पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी काफ़ी अच्छा कर रही है और किसान काफ़ी चाहते हैं कि उसका सीड मिले और उसका जो है हम लगावें उसको। इसके अलावा हमने इस साल तीस अग्रिम पक्ष परीक्षण में जो है उस प्रजाति को हमने दिया है किसानों को, और किसानों के खेत पर ये प्रजाति लगी हुई है। इसका नाम है H U B R ten dash nine, Malvi basmati dhan ten dash nine. तो ये काफ़ी अच्छा कर रही है। इसके अतिरिक्त हम लोग जो और जो काम किए हैं उसमें मीडियम मैच्योरिटी ग्रुप की धान की प्रजातियों पर काम करते हैं, ताकि जो है ये धान समय से कट जाए और गेहूं की बुआई समय से हो जाए। तो जो जितनी प्रजातियां हम लोगों ने अब तक रिलीज़ की हैं उसमें वो 130 से 135 दिन में पक जाती हैं, और अगर मान लीजिए उसको जुलाई में रोपाई कर दी जाती है तो अक्टूबर के लास्ट तक कट जाती है, और धान का ये गेहूं लगाने का समय जो है ये एकदम उपयुक्त मिल जाता है और टाइमली सोन गेहूं लग जाता है, जिससे गेहूं की पैदावार में कहीं कोई असर नहीं पड़ता और ठीक रहता है। और जो भी प्रजातियां हमने यहाँ से रिलीज़ की हैं उसमें H U R one zero five है, H U R four dash three है, H U B R two dash one है, एच यू आर तीस बाईस है। ये सभी प्रजातियाँ करीब एक सौ दस से लेकर के एक सौ पैंतीस दिन में तैयार हो जाती हैं। और सबसे उपयुक्त प्रजाति जो है एच यू आर एक सौ पाँच अभी हाल में दो हज़ार नौ में जो है अनुमोदित हुई है भारत सरकार से, उनके गजट में, भारत सरकार के गजट में, जिसकी उपज करीब सत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर है और ये केवल एक सौ पैंतीस दिन में तैयार हो जाती है। खाने में सुगंधित, मीठा और इसका चूरा जो होता है बहुत बढ़िया होता है। उसके उपरांत जो सबसे पहली प्रजाति हमने बताई H U H U R तीस बाईस, वो केवल एक सौ दस से एक सौ पंद्रह दिन में तैयार हो जाती है और किसान उसको काफ़ी लगाते हैं, जिनका खेत जो है बारानी खेती जो करते हैं केवल रेनफेड एरियाज के लिए, तो उसमें प्रजाति काफ़ी उपयुक्त है और पचास से पचपन क्विंटल प्रति हेक्टेयर की उपज देती है।
धान में बीज दर का भी पौधों के स्वास्थ्य एवं उत्पादकता पर असर पड़ता है। बहुत पास-पास बोए गए पौधे पतले एवं लंबे होते हैं तथा उनमें कम बालियां होती हैं, जबकि दूर-दूर बोए गए पौधे मजबूत, स्वस्थ एवं अधिक बालियों वाले होते हैं।
धान के पौध की संख्या घनी हो जाएगी तो पौधों में आपसी प्रतियोगिता आरंभ हो जाती है, खासकर से तत्व के लिए जो उनके लिए ज़रूरत पड़ती है, पानी के लिए, हवा के लिए और रोशनी के लिए। इससे जो है उपज जो है प्रभावित होती है। और देखा जाता है कि जब बीज दर ज़्यादा होता है या पौधों की संख्या ज़्यादा होती है तो पौधे पतले, लंबे और कमज़ोर हो जाते हैं।
लेकिन यही जब पौध को हम उचित दूरी पर, जो संस्तुत दूरी पर लगाते हैं, तो जो भी पौधे होंगे उनके बीच की आपसी प्रतियोगिता कम होगी और सभी पौधों को उपयुक्त तत्व, पानी, हवा और धूप मिलेगी और इनकी बढ़वार स्वस्थ होगी और मजबूत पौधे होंगे और इनसे उपज भी अधिक प्राप्त होती है।
ऐसी मान्यता है कि धान के पौधे की अच्छी नर्सरी तैयार करना एक कला है। अच्छी नर्सरी धान की जान होती है। नर्सरी के पौधों की खेतों में रोपाई सधे हुए अनुभवी हाथों द्वारा होने से पौधों के जड़ पकड़ने का प्रतिशत बढ़ जाता है। अच्छी उपज के लिए धान में जैविक खाद अत्यंत आवश्यक है। धान में रासायनिक खाद का प्रयोग आवश्यकता अनुसार ही करना चाहिए। मिट्टी की उर्वरता स्तर जानने के बाद ही विशेषज्ञ की सलाह से रासायनिक खाद की मात्रा डालने का समय तय करना चाहिए। इससे सूक्ष्म पोषक तत्वों जैसे लौह एवं मैंगनीज की संतुलित मात्रा बनी रहती है और पौधों को खाद का पूरा लाभ मिलता है, जिससे किसानों को कम लागत में अच्छी पैदावार मिल जाती है। पानी की अनुपलब्धता के कारण यदि नर्सरी तैयार नहीं हो पाई है तो खेत में सीधे बीज बोने से लाभ ही होता है। इससे पानी, समय, परिश्रम एवं पैसे की बचत होती है। सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन यानी श्री तकनीक में पौधों की जड़ों में सिंचाई करते हैं। इस पद्धति में विशेष अनुमोदित उन किस्मों का ही प्रयोग करना चाहिए जो इसके अनुकूल हों। धान की फसल में विपरीत परिस्थितियों से लड़ने की अद्भुत क्षमता होती है। जल जमाव वाले क्षेत्रों में नवंबर से मई महीने के बीच होने वाली बोरो राइस अत्यंत लोकप्रिय हो रही है। यदि बोरो धान के द्वारा थोड़ा उत्पादन भी बढ़ता है तो देश में धान के कुल उत्पादन में इसका उल्लेखनीय योगदान होगा। धान की फसल पर कई प्रकार के कीड़ों को आक्रमण करने की अनुकूल परिस्थितियाँ प्राप्त हो जाती हैं। इन कीड़ों में हिस्पा, टिड्डा, ग्रासहोपर या फुदका, तना छेदक, सैनिक कीट या बाल काटने वाला कीट तथा गंधी बग ज़्यादा नुकसानदायक है। किसानों को समय पर इन कीड़ों की रोकथाम के लिए कदम उठाना चाहिए, अन्यथा इनसे पूरी फसल नष्ट हो सकती है।
जो इस समय जो धान जो अभी अपने यहाँ जो लगा हुआ है, अधिकतर इस क्षेत्र में इस जो क्रॉप की जो स्टेज है, फसल की जो स्टेज है, इसमें अधिकतर फदके लगते हैं और उसके बाद जो है तना वेधक जो इसमें सबसे ज़्यादा प्रकोप इसके जो है। और जो अभी आप फ़िलहाल जो देख रहे हैं, अभी फ़िलहाल इस कंडीशन में जो हमारे अभी फदके जो है, जिसको जो हम ग्रीन लीफ हॉपर कहते हैं और ब्राउन प्लांट हॉपर कहते हैं और वाइट बैकेड प्लांट हॉपर। ये तीन यहाँ पे जो स्पीशीज़ है बहुत अधिक मात्रा में लगते हैं और जिसके वजह से जो ज़्यादा से ज़्यादा हमको जो डैमेज जो सिम्टम जो दिखाई देता है उसको हम हॉपर बर्न कहते हैं और जिसकी वजह से पूरे पत्ते जो जलने के जो उसका जो सिम्टम जो दिखाई देता है। और इसको जो नियंत्रण के लिए हम अधिकतर जो है कहते हैं कि कीटनाशक दवाओं का उपयोग तो हर किसान करता है। तो हमारा निवेदन यह है कि कीटनाशक दवाओं को प्रयोग मतलब प्रयोग करने के एक बार पहले आप ज़रा अपना खेत में ये ज़रूर देखिएगा कि जो नेचुरल कंट्रोल एजेंट्स जिसको जो कहते हैं प्रकृति जो लाभदायक कीट वगैरह जो है वो भी आपके खेत में ज़रूर मौजूद होंगे। जैसे आपके जो मकड़ी है और जो बीटल टाइप जो लाल लाल सा जो है वो बीटल जो दिखाई देता है जिसको, और ये सब जो है ये जितने जो आप फफूंदी जो आप जो मैंने जो और तना भेदक वगैरह लार्वी है उसको खा जाते हैं और जो जब फदकी जो है उनके सारे स्टेजेस को, न्यूफल स्टेज हुआ, एडल्ट स्टेज हुआ, उनको भी सब खा डालते हैं और प्रकृति में नियंत्रण वो खुद कर लेंगे। अगर नहीं, अगर इस तरह नहीं नियंत्रण कर पाया और उसके पॉपुलेशन, फदके के पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उस समय अगर आप कीटनाशक दवाओं का प्रयोग, प्रयोग उपयोग करिए।
dhan की फसल को रोगों से कुछ ज़्यादा ही खतरा होता है, क्योंकि अनेक जीवाणु एवं फफूंद के लिए अनुकूल वातावरण एवं साधन मिल जाते हैं।
पूर्वांचल क्षेत्र में एक फफूंद जनित बहुत ही मुख्य रोग है जिसको शीथ ब्लाइट बोलते हैं, शीत झुलसा बोलते हैं। खेत में उसके प्रथम लक्षण दिखते ही हमको एक कवकनाशी है जो प्रोपिकोनाजोल एक डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर पानी में दो से तीन छिड़काव किए जा सकते हैं पंद्रह दिन के अंतराल पे। दूसरा रोग है जिसको जीवाणु झुलसा बोलते हैं, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट बोलते हैं, उसके लिए ब्लाइटॉक्स फिफ्टी की ढाई के जी मात्रा और उसके साथ स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट पचास ग्राम, इसको मिला के आप घोल बना के और उसमें प्रति हेक्टेयर में आपका एक हज़ार पानी, एक हज़ार लीटर में घोल बनाएंगे, उसका छिड़काव करेंगे तो उससे इस जीवाणु रोग में काफ़ी अच्छा नियंत्रण मिलता है। उसके अलावा एक जिंक की कमी से रोग होता है जिसको खैरा रोग बोलते हैं, उसमें आपका इसका बुझा हुआ चूना जिसको स्लेक्ड लाइम बोलते हैं वो ढाई किलोग्राम की दर से और जिंक सल्फेट पाँच किलोग्राम की दर, दर से घोल बना के जब छिड़काव करेंगे तो इसका काफ़ी अच्छा नियंत्रण इस रोग में भी मिलता है।
dhan में खरपतवार प्रबंधन का अत्यंत महत्व है, क्योंकि खरीफ में खरपतवारों की बेतहाशा वृद्धि होती है। यदि इनका समय से नियंत्रण नहीं किया जाए तो ये उपज को निम्नतम स्तर पर ला देते हैं। खरपतवार रोगों के जीवाणुओं एवं कीड़ों को आश्रय देने का भी काम करते हैं।
देखिए, पूर्वी उत्तर प्रदेश धान का एक बहुत बड़ा उत्पादक क्षेत्र है। जैसा कि आपको बताया जा रहा है कि यहाँ की उत्पाद उत्पादकता कम है। उत्पादकता कम होने के बहुत सारे कारण होते हैं, जिसमें प्रजातियाँ और रोग, ये दो मुख्य बिंदु हैं उत्पादकता के।
तो अगर आप एक अच्छी प्रजाति का चुनाव कर लेते हैं, समय से बुआई और उचित मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग कर लेते हैं, तो इधर बहुत दिनों से देखा जा रहा है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में धान में करीब करीब उत्पादन की जो गिरावट हो रही है, उनमें बीमारियों का एक प्रमुख भूमिका है। इन बीमारियों में खास करके शीथ ब्लाइट एक नई बीमारी के रूप में उभरी है और जो नई प्रजातियों में बहुत तेज़ी से लगती है। अगर मेड़ों पर जब घास जलने लगे या रोपाई के समय ही मेड़ों पर ग्लाइफोसेट नामक दवा उसको छिड़क दे ताकि घास मर जाए और उसे में पलने वाले जो बीमारी है वो समाप्त हो जाए। जब सड़क पर या कहीं चलते समय आसपास की घासें जली दिखाई दे तो ये बीमारी आने का एक प्रमुख लक्षण है। तो उस उस समय अपने खेतों में जो उचित दवाएँ हैं, जिसमें कि हम लोग ये बता रहे हैं कि प्रोपिकोनाजोल है, कार्बेंडाजिम है, एजाक्सी एस्ट्रोबिन है, आजकल बहुत सारी दवाएँ आई हैं और बड़ी प्रभावकारी हैं, उनमें से आप किसी का प्रयोग करके उसको रोक सकते हैं।
उत्तर प्रदेश में चावल की औसत उपज अन्य प्रदेशों की 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर से कम है। यदि इस क्षेत्र के किसान कुछ बातों पर विशेष ध्यान दें तो इसकी उपज को आसानी से बढ़ाया जा सकता है।
हमने धान की सीधी बुआई अपने खेत में किया है और काशी हिंदू विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के सलाह पर हमने इस विधि को अपनाया है। इसके पहले हम रोपाई करते थे, रोपाई में बड़ी समस्याएँ आती थी। पानी की दिक्कत, मज़दूरों की दिक्कत, जुताई की दिक्कत, हर तरीके की दिक्कत। तो वैज्ञानिकों की सलाह पर इस साल मैंने जो है सीधी बुआई किया और सीधी बुआई का हमको इतना बड़ा लाभ समझ में आ रहा है कि प्रति एकड़ साढ़े सात से आठ हज़ार रुपया बचत है। तो इसमें पानी की सबसे कम आवश्यकता पड़ रही है। इसमें हल्का बूंदाबांदी भी होती होती चल गई तो फ़सल जो है अच्छी आपके सामने दिखाई दे रही है और फ़सल में कोई दुष्प्रभाव नहीं है कम बरसात का।
चावल में पेट भरने के साथ औषधीय गुण भी होते हैं और अनेक क्षेत्रों में इसका बहुप्रयोग किया जाता है। अतः किसानों को वैज्ञानिकों के साथ कदम से कदम मिलाकर धान की उत्पादकता बढ़ाते हुए अपने देश को आत्मनिर्भर बनाने के साथ विश्व के चावल निर्यातक देशों की अग्रिम पंक्ति में खड़ा करने का प्रयास करना चाहिए, जिससे यह देश धन धान्य से परिपूर्ण हो जाए।
किसान भाइयों, dhan ki kheti पर आधारित इस वृत्तचित्र के साथ ही हमारा आज का ये एपिसोड ही संपन्न होता है। अगले एपिसोड में आपसे फिर मिलेंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार।